श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। जैसा कि आप सबको पता है कि रक्षाबंधन का बहुत ही प्यारा सा दिन आ गया है। आपको रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। जितनी भी माताएं बहनें इस वीडियो को देख रही हैं, अपने भाई की लंबी उम्र के लिए इस उपाय को जरूर करना। आपको श्रवण कुमार को राखी बांधनी है। कौन है ये श्रवण कुमार और इन्हें क्यों बांधी जाती है राखी, इसकी पूरी बात हम वीडियो में करेंगे। पूज्य गुरुदेव की कथा से बहुत ही आसानी से समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर दें और कमेंट में हर हर महादेव लिखना न भूलें। सबसे पहले हम बात करते हैं श्रवण कुमार की। ये श्रवण कुमार हैं कौन और इन्हें राखी बांधनी क्यों है? ये वही श्रवण कुमार है जिन्होंने अपने अंधे माता पिता को कंधों में बैठाकर चारों धाम का भ्रमण कराया था। इन्हीं को भगवान राम के पिता राजा दशरथ ने तीर मार दिया था। उसके बाद जो श्रवण कुमार थे उन्हें यह आशीर्वाद मिला था कि रक्षाबंधन के दिन जो भी बहन अपने भाई को राखी बांधने से पहले आपके नाम की राखी आपको बांधेगी, उसके भाई की उम्र बढ़ेगी और ज़िंदगी में वो हमेशा तरक्की करेगा। यह तो मैंने आपको शॉर्ट में कहानी समझा दी, पूरी कहानी बताने में तो घंटे लग जाएंगे। बस आप शॉर्ट में समझो कि जितनी भी माताएं बहनें इस फोटो को देख रही हैं जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है, आपको कुछ इसी तरह का एक स्वरूप बना लेना है। सेम ऐसा तो बनेगा नहीं, इससे मिलता जुलता स्वरूप आप बना लेना श्रवण कुमार का। चाहे तो दीवार पर बना लेना या फिर कॉपी पर पेन से बना सकते हो। कुल मिलाकर यह है कि आपको श्रवण कुमार का कुछ ऐसा स्वरूप बना लेना है। और जितनी भी बहनें अपने भाई को राखी बांधेंगी, अपने भाई को राखी बांधने से पहले एक राखी श्रवण कुमार की फोटो, मूर्ति, प्रतिमा जो भी आपने बनाई है उसके ऊपर रखेंगे और यह मानकर रखेंगे कि हमने श्रवण कुमार को राखी बांधी है। जो भी बहन श्रवण कुमार को राखी बांधकर अपने भाई को राखी बांधती है, उसके भाई की उम्र बहुत ज़्यादा बढ़ती है और ज़िंदगी में वो कभी पीछे मुड़कर नहीं देखता और आपके बीच कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, हमेशा आपके बीच प्रेम बना रहेगा। यही छोटा सा उपाय था, ज़रूर करना। मैंने कोशिश की है आपको बहुत ही आसानी से समझाने की। अगर फिर भी आपको कोई समस्या है तो हमसे कमेंट में ज़रूर पूछें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।